Hello everyone, welcome back to my channel and मैं हूं चिन्मयी। आज मैं आप लोगों के लिए ऐसा वीडियो लेके आई हूं जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, खास करके इस विंटर सीजन। लोग हजारों रुपया खर्च कर लेते हैं कुछ ऐसे प्रोडक्ट में जिसके साथ टैगलाइन जुड़ी होती है होममेड या फिर हंड्रेड परसेंट नेचुरल। हम लोग एक बार भी सोचते हैं कि ये सारे चीज़ हम लोग के घर पे ही अवेलेबल है और इसे हम लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हर दिन यूज़ करते हैं।
हम लोग
इस इंग्रेडिएंट को सही तरीके से यूज़ करना हम लोग को आना चाहिए।
करते हैं।
तो आज मैं बात करने वाली हूँ एक हंड्रेड परसेंट naturalsoap की, जो कि प्योरली हैंडमेड है और इसे हम आसानी से अपने घर पे ही बना सकते हैं। ये सोप आपके स्किन को हेल्दी ग्लोइंग नेचुरल लुक देता है और ख़ास करके जो इस विंटर सीजन में स्किन ड्राइंग का प्रॉब्लम आता है, ये उससे भी हमको छुटकारा दिलाता है।
मैं
बिल्कुल भी ऐसे झूठा दावा नहीं करूंगी कि ये सोप आपको रातों रात गोरा बना देगा या फिर वाइटनिंग ब्राइटनिंग ऐसा कुछ इफेक्ट दे देगा, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट श्योर है कि ये आपके स्किन को हेल्दी रखेगा और हाँ ग्लोइंग जरूर पे हम लोग इतने सारे पैसा खर्च कर देते हैं इन केमिकल प्रोडक्ट्स में, तो उसके कंपैरेटिवली ये तो बहुत ही अच्छा है।
जहाँ बनाता
इसे यूज़ करने के बाद इसका रिजल्ट ज़रूर आके मेरे चैनल में मेरे साथ शेयर कीजिए कमेंट सेक्शन। तो ज़्यादा बकवास ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं इसे बनाने का प्रोसीजर। Get started.
तो पहले हम लोग को जो मेन इंग्रेडिएंट चाहिए वो है ये सोप बेस। तो मैंने यहाँ पे एक गोल्ड मिल्क सोप बेस ली हूँ और मैं इसे अमेज़न से परचेज की थी। अभी विंटर सीजन चल रहा है तो मिल्क सोप बेस हम लोग के लिए अभी बेस्ट रहेगा। सोप बेस को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटने के बाद अभी हम लोग इसे डबल बॉइलिंग प्रोसीजर में मेल्ट कर लेंगे। अभी ये अच्छे से मेल्ट नहीं हुआ है तो इसे थोड़ी देर के लिए हम लोग छोड़ देते हैं ऐसे ही। जो मैं पहला सोप बनाने जा रही हूँ तो उसके लिए मैंने एक मुट्ठी चावल पहले से ही भिगो के रखी थी, उसे अभी मिक्सर में डाल देते हैं। और ये कुछ टुकड़े हल्दी के, ये कच्चा हल्दी है, और लास्टली ये ऑरेंज के छिलके, इसे अच्छे से मिक्सर में, अ, फाइन पेस्ट कर लेते हैं और इसे एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे टी ट्री ऑयल के एसेंस डाल रही हूँ ताकि ये जल्दी ख़राब ना हो। अभी इसे अच्छे से मिला लेती हूँ सारे चीज़ को। और यहाँ पे सोप बेस भी मेल्ट हो गया है, इसको भी इसके में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और धीरे धीरे इसको मिलाइए थोड़ा थोड़ा करके और मिक्स करते जाइए।
ये वाले सोप में हम लोग चावल का यूज किए हैं, जो कि हम लोग के स्किन वाइटनिंग और ब्राइटनिंग में बहुत ही अच्छे से काम करता है। हल्दी और ऑरेंज का छिलका हम लोग के स्किन के टैनिंग को दूर करने में हेल्प करते हैं। अब ये सारे चीज़ को अच्छे से मिलाकर मैं ये सिलिकॉन मोल्ड में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। ये सिलिकॉन मोल्ड भी मैंने अमेज़ोन से ही परचेज़ की थी। ये वाला सोप तो कंप्लीट हो गया है, अभी बारी है सेकेंड वाले सोप। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे फ्रेश एलोवेरा ले ली हूँ और इसमें डालती हूँ कॉफ़ी दो से तीन चम्मच और उसके बाद इसमें हम डालेंगे स्किन मॉइस्चराइजिंग के लिए हनी, वो भी टू टू थ्री स्पून हम लोग डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्सर ग्राइंडर में मिक्सिंग कर लेंगे। मैंने सोप बेस को पहले से ही मेल्ट करके रखी थी, अब इस सारे चीज़ को अच्छे से मिला लेती हूँ। अगर आप लोग के पास एलोवेरा लीफ नहीं है तो आप लोग यहाँ पे कोई सा भी एलोवेरा जेल यूज कर सकते हैं, लेकिन वो हंड्रेड परसेंट प्योर होना चाहिए, जो कि वाइट कलर में आता है। अब ये सारे भी अच्छे से मिक्स हो गया है और इसे भी मैं अभी मोल्ड में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एक लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। अभी इसे हम लोग छोड़ देते हैं डीप फ्रीजर में सेट होने के लिए।
The next day.
अभी आप लोग सोचेंगे कि ये तो डीप फ्रीजर में डाली थी तो नीचे वाले रैक में कैसे आ गया। तो आप लोग को बता दूं, इसे बनाए हुए दो से तीन दिन हो चुके हैं और इसमें से निकाल के मैंने एक यूज़ भी कर ली हूँ। तो अब ये है इसका फाइनल रिजल्ट। देखिए कितना प्यारा और सुंदर लग रहा है और इसका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा है। ये स्किन को मॉइस्चराइज रखता है। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और इसका रिजल्ट मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।